दोस्तों अक्सर धूप में बाहर जाने की वज़ा से या फिर गर्मी पसीने की वज़ा से कई बार गोरेपन में कमी आ जाती है इसके अन्य भी कई कारण हो सकते हैं जैसे कि सूरज की धूप, परदूशन या चैरे पर दाग धब्बे आ दी आपको बता दे कि जो बजार में स्किन केर के प्रोड़क्स मिलते हैं कई बार उनसे फायदा पहुचने के बदले नुकसान ज्यादा हो जाता है तो ऐसे में हम आपको बताने जा रहे हैं कुछ ऐसे घरेलू नुस्खे जो कि आप घर पर ही बना सकते हैं और आप इन नुस्खों को अपना कर बहुती जल्दी गोरापन पा सकते हैं तो दोस्तो सबसे पहला नुस्खा है बेकिंग सोडा का आप बेकिंग सोडा और पानी को मिला कर एक पेश्ट बनाएं और इस पेश्ट को आप 15 मिनट के लिए चेहरे पर लगाने और 15 मिनट बाद आप इसको दोलें यह बहुती कारगर तरीका है और गोरेपन को वापस लाने का बहुती अच्छा उपाय है अगली चीज़ा दोस्तो दूद और केला आप पके हुए केले में थोड़ा सा दूद मिला कर आप एक पेश्ट बना सकते हैं और इस पेश्ट को आप 20 मिनट तक चेहरे पर लगाएं और उसके बाद नॉर्मल पानी से आप चेहरे को धोने इससे काफी जल्दी गोरपन वापस आने लगता है अगली चीज़ दोस्तों गुलाब जल गुलाब जल जो होता है वो आपके चेहरे को टोन करने का काम करता है आप गुलाब जल को थोड़े से दूद के साथ कच्चे दूद के साथ मिला कर लगाएं और better तो ये है कि आप इसे रात को सोने से पहले लगाएं, इसे तवचा में जो है एक brightness ही आती है अगली चीज़ है aloe vera gel, aloe vera gel का फायदा ये है कि आपकी तवचा को गोरा बनाने के साथ साथ उसको soft और smooth बनाता है इसे आप चैरे और गरदन पर 30 मिनट के लिए लगाएं उसके बाद धो सकते हैं अगली चीज़ है दोस्तों शहद, आप शहद की कुछ बूंदों को नीमू और थोड़े से दही के साथ मिक्स करकर चैरे पर लगा सकते हैं और आपके चैरे को tight करके जुर्यों को दूर करता है, इस वज़ा से आपका चैरा काफी bright, साफ और गोरा दिखाई देता है इसके लबा दोस्तों आपको कम से कम 8 गंटे की नीन्द जरूर लेनी है, क्योंकि नीन्द पूरी करने से आखों के नीचे जो dark circles है वो दूर हो जाते हैं और साथ ही अगर नीन्द पूरी होती है तो body पूरी relax होती है, इससे चैरे पर प्राकरतिक glow आता है और चैरा एक निखना निखना गोरा लगता है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, ऐसी वीडियो रोज देखने के चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को like and share करना बिल्कुल भी ना भूले, धन्यवाद